हेलो बच्चू, आज की क्लास में हम डिस्कस कर रहे हैं हमारी क्लास 10 के ट्राइंगल चेप्टर के यानि त्रिफुर चेप्टर की एकसरसाइज 6.3 का एक बहुत ही इंपर्टेंट क्वेशन यहाँ पे question number 12 and question number 14, दोनों same है और उनका solution भी same रहेगा इसलिए हम दोनों के लिए एक ही solution जो है वो डिस्कस कर रहे हैं So question is, sites AB and BC and median AD of a triangle ABC are respectively proportional to sites PQ and QR and median PM of triangle PQR Show that triangle ABC is similar to triangle PQR, यानि दी गई आकरती में त्रिफुज ABC की भुजाएं AB और BC तथा माध्य का AD, एक अन्य त्रिफुज PQR की क्रमशव भुजाओं PQ और QR तथा माध्य का PM के समानू पाती है तरशाइए कि त्रिफुज ABC समरूप है त्रिफुज PQR के तो यहाँ पर हमें दो त्रिफुज यानि ट्रिफुज दिये हुएं ABC और PQR जिसमें हमारी AB यानि ये साइट, BC यानि ये साइट और माध्य का यानि जो हमारा median है AD, ये त्रिफुज PQR के यानि ट्रिफुज PQR जो है उसमें जो हमारी corresponding sides है कौन-कौन सी PQ, QR और जो हमारी यहाँ पर median है PM उसके proportional हैं तो हमें प्रूफ करना है कि triangle ABC और triangle PQR जो हैं वो भी similar हैं तो अब इसे प्रूफ कैसे करना है वो हम देखते हैं क्योंकि यहाँ इसे प्रूफ करने के लिए हम construction भी करेंगे तो करते हैं start हम given से कि हमें दिया क्या-क्या हुआ है यहाँ पर So given हमें क्या दिया हुआ है यहाँ पर दिया हुआ है कि जो हमारा triangle ABC और triangle PQR है उसमें AB उसमें AB upon PQ क्योंकि corresponding sides का ratio equal है न और AC upon PR यह equal है जो हमारे medians यानि AD upon PNK ratio के equal यह हमें दिया हुआ है to prove हमें यहाँ पर prove क्या करना है कि जो हमारे triangle है यानि triangle ABC जो है it is similar to किसके triangle PQR के यह हमें यहाँ पर prove करना है अब जैसा मैंने आपको बताया था कि यहाँ इसे हम prove करने के लिए construction करेंगे तो वो construction क्या है कि हम AD को यानि इसे इस तरह से produce करेंगे कि AD और जहां हम इसे E तक produce कर रहे हैं यह दोनों equal हों यानि AD और DE यह दोनों length जो है वो equal है और यह हमने से join कर दिया C से similarly PM जो है इसको भी हम आगे produce करेंगे उसी ढग से कि PM और यह जो हम MN यानि यह जो हम portion ले रहे हैं N यह भी दोनों पार्ट equal हों और इसे हम यहाँ पर R से join कर देते हैं clear तो यह हो गया हमारा construction अब इसे हम यहाँ लिख भी लेते हैं यह construction हमने क्या किया है हमने कहा किया है produce AD to E and PM to N such that किस thing से हमने produce किया है कि जो हमारा AD है वो DE के equal हो जाए और जो हमारा PM है वो M N के equal हो तो यह हमारी construction हो गई अब इसी construction के base पे हम इसे आगे proof करेंगे तो अब हम क्या करेंगे अब आता है हमारा proof अब proof को ध्यान से देखिएगा कि हम यहाँ क्या कर रहे हैं सबसे पहले हम triangle ABD और triangle EDC ले ले लेते हैं यानि एक तो यह वाला triangle ABD यह हमारा triangle और एक यह triangle EDC जो अभी हमारा construction से बना है इन दोनों triangle में देखें तो हमने AD और DE यह तो equal किये ही है by construction किया है हमने यह पिर यह angle जो है और यह angle यह vertically opposite angle है तो यह दोनों equal होंगे और क्योंकि हमारा AD जो है वो median है माध्य का तो वो opposite side को two equal parts में divide करेगी इस जो यह BD है इस DC के equal हो गया तो यहाँ पर SAS congruency से हमारे यह दोनों triangle क्या हो गए congruent हो गए same thing हमारा यहाँ पर होगा कि यह side और यह side equal है यह भी median है क्योंकि PM तो यह दोनों equal हो गए और यह vertical opposite angle है तो उससे क्या होगा जो हमारा दूसरा triangle यानि PMQ यानि यह वाला जो पूरा triangle है और यह जो construction से नया triangle बना है NMR यह भी दोनो congruent हो जाएंगे clear तो अब हम इसे यहाँ लिख लेते हैं in triangle ABD and triangle EDC हमने देखा AD जो है वो DE के equal है क्यों यह हमारा by construction क्योंकि हमने construction में ऐसा किया है clear उसके बाद next जो चीज है कि जो हमारा angle ADB वो equal है angle EDC के क्योंकि यह दोनो vertically opposite angles है फिर BD is equal to CD reason क्या है कि AD जो है वो median है AD is median तो अब क्या हुआ यह side है यह angle है और यह side है तो SAS से क्या हो जाएगा हमारे दोनों triangles जो है वो congruent हो जाएंगे तो by SAS triangle ABD is congruent to triangle EDC तोनों triangle congruent हो गए जब triangle congruent हो गए तो corresponding parts जो है वो भी equal हो जाएंगे यानि जो side हमारी AB है वो equal हो जाएगी side ECK CPCT corresponding parts of congruent triangles करते हैं न हम तो CPCT और similarly जैसे मैंने भी बताया था जो हमारे दूसरे दो triangles हैं वो भी congruent होंगे यानि triangle PMQ जो है वो congruent हो जाएगा triangle NMRK तो वहाँ भी हमारा जो corresponding parts हैं वो equal हो जाएंगे यानि PQ जो है वो equal हो जाएगा NRK by CPCT तो इस तरह से हमने पहले तो तोनों जो हमने construction करके triangles बनाए हैं उन्हें congruent proof कर लिया और corresponding parts equal कर दिया हैं अब आजाते हैं आगे के part पर अब हमें यहाँ पर already क्या दिया हुआ है AB upon PQ is equal to AC upon PR is equal to AD upon PM यह तो given है ना शुरू में हमें दिया था कि यह corresponding sides का जो ratio है वो same है तो अब हम इसी को लेके आगे use start करते हैं तो अब हमें यहाँ पर दिया हुआ है AB upon PQ is equal to AC upon PR is equal to AD upon PM clear तो AB जिसे अभी अभी हमने CE के equal proof किया corresponding parts देना यह दोनों triangle हमने congruent proof किये तो इसका AB और इसका CE यह भी equal होगा congruent है तो तो हम AB की जगे यहाँ पर CE लिख देते हैं CE similarly जब यह triangle और यह triangle congruent proof हो गए तो इसका PQ और इसका जो NR है यह भी equal होगा तो यहाँ पर P की की जगे हम NR लिख देते हैं देख रहे हैं AB की जगे हमने CE रिखा है और P की जगे हमने NR लिखा है तो CE upon NR is equal to AC upon PR और यह जो AD है इसे हम AD upon PM को उपर और नीचे दोनों जगे 2 से multiply कर देते हैं तो अगर 2 cancel होगा तो original letter बनी रहेगी अब हम figure में देखें कि 2 times AD यानि AD का double, AD का double यानि पूरा का पूरा हमारा AE वो AD का double है और इसी तरह जो PM का double यानि यह जो PM है हमारा इसका double यानि पूरा का पूरा PN क्योंकि हमने PN और MN को equal रखा था तो next हमें मिल गया CE upon NR is equal to AC upon PR is equal to 2 times AD is AE upon PN clear? यह point clear हुआ ना कि हमने उसे 2 times लिया है तो वो double होके AE के equal हो गया और PM double होके PN के equal हो गया अब जब यह sides का ratio हमारा equal हा गया तो इसका मतलब जो हमारा triangle AEC है और triangle PNR है यह दोनों similar हो गए AEC यानि यह पूरा बड़ा वाला triangle और PNR यानि यह पूरा बड़ा वाला triangle जो है यह हमारे similar हो गए क्योंकि इसकी corresponding sides का ratio same है अब जब यह similar हो गए तो अब हम यहाँ देखें हम इने name कर देते हैं यह जो angle है इसका 1 और इसका जो angle यह है 2 similar हो गए तो इनके angles जो है equal होने चाहिए तो angle 1 जो है वो equal होगए angle 2 के ऐसे ही जो remaining part है यह है 3 और यह है angle 4 तो 3 और 4 जो है remaining part वो भी equal हो जाएंगे angle 3 is equal to angle 4 इसे हम ले लेते है equation 1 और इसे ले लेते है equation 2 अब इन दोनों equations को add कर दे adding equation 1 and 2 इन दोनों को add करके क्या मिलेगा जब हम add करेंगे तो left hand side left hand side में और right hand side right hand side में add करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा कि angle 1 plus angle 3 is equal to angle 2 plus angle 4 और 1 और 3 मिला कर हमारा पूरा का पूरा यहां पर देखो figure में पूरा का पूरा angle A बन रहा है और 4 और 2 को मिला के angle P बन रहा है it means हम यहां 1 plus 3 की जगे क्या लिख सकते हैं angle A और यहां लिख लिया angle P अब angle A और angle P equal है और जो हमें given था given में हमें corresponding sides का जो ratio था वो equal दिया हुआ था यानि हमें AB upon PQ जो था वो equal दिया हुआ है AC upon PRK यह हमारा given था starting में ही हमें यह दिया गया था तो यह हो गई side angle side तो using SAS क्या होगा जो हमारा triangle ABC है वो similar हो जाएगा triangle PQRK और यही हमें proof करना था hence proved clear जैसे ही हमने angle A और angle P को equal proof किया तो AB upon PQ और AC upon PR यह तो हमें starting में ही दिया हुआ है जैसे यहां भी दिया हुआ है यह given था तो AB upon PQ यह दोनों sides हो गई हमारी यह वाली और यह वाली यह AB upon PQ हो गया AC upon PR यानि यह side upon यह side और angle A और angle P को अभी हमने equal proof कर दिया तो हो गया ना side angle side तो इससे ABC और PQR जो है वो similar proof हो गया तो अभी solution को बेटा अच्छे से देखिए समझेए practice कीजिए मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक keep practicing and enjoy Maths ग्यास